हेलो गाइस वालकम टू माई चैनल बाइलोजी बीडियू आज हम पढ़ेंगे चैट इटिंग बॉडी फ्लुइड्स एंड इट सर्गुलीशन जुसमें आज का हमारा टॉपिक रहेगा डब्लू बीसी तो हम पहले एक बार एंसी आर्टी से लिखते हैं कि एंसी आर्टी बह या इस सट्लाइफ़सें वह बहुत ज्यादा कम होता है ये बहुत ज्यादा कम होता है सोट लाइट होते हैं और वहीं इसका जो क्म staff उखेंस प्रती सीजित सिंटर घू स्बर्पाजांद मिलेमिटर जाता है व्लाट जांप्र की शपो दो दो वाटा जाता है पहला होता है जिसमें उसाइट कर प्रेजन होते हैं तो इसमें होता है यूट्रोफाइल बेसोफाइल और अशीटोफाइल इसको इसनोफाइल भी बहुत सकते हैं और वही एक रेंड नियुनु साइट में लिम्फोसाइट प्रेजंत होते हैं जिसमें B और T टाइप्स के लिम्फोसाइट प्रेजंत होते हैं अब हम इसको इसको इसके नंबर्स महल ज्यादा इंपोर्टेंट है क्योंकि NCRT जो से न्यूट्रोफाइल का यूट्रोफाइल 60-65% प्रेजंट होता है हमारे WBC में वही जो बैसोफाइल से वो बैसोफाइल 0.5-1% लिम्फोसाइट होता है 20-25% इसनोफाइल होता है 2-3% और मोनोसाइट होता है 6-7-8% तो इसका याद करने का मैं आप लोगों को यहां पर इंट्रिक बता दिते हूं यह होता है नल मवट ठीक है क्योंकि यह 60-65% सबसे ज्याद है लिम्फोसाइट है 20-25% मोनोसाइट होता है 6-8% और एसिटोफाइल सोता है इतला 2-3% और पेसोफाइल सोता है हमारा वान परसंटीक है जरो पॉंट्ट तो इसका ये इसका और बहुत ज्यादा इंपॉटेंट है पूछा जाता है और आता भी कि सबसे ज्यादा कौन सा है तो अब इसमें हम इसका क्या पढ़ेंगे फशंक्शन नूटर फाइल और ऑर पार सेट है बहुत ज्यादा रहते इसको यह destroy करना start कर देता है, suppose इसको मैं एक्जाम पर देगे बता रहे हूं, जैसे कि कोई भी कहीं भी हो, unwanted चीज आता है, तो उसके लिए एक बहुत बड़ा, अगर enemy आ रहा है, कोई भी दुस्मन आ रहा है, तो उसके प्रती एक बहुत बड़ा, उसका दुस्मन भी रहते है दुनों against me, तो क्या होता है, वैसे neutrophile monocyte present होता है हमारे WDC में, इसके avenger और आर्मी की तरह, जो help करता है, कि foreign body को destroy कर दे, वही जो besophils है, besophils क्या secret करता है, besophils secret करता है, histamine, serotonine और heparine, heparine का क्या काम है, वो coagulation करता है, clotting करता है, histamine और serotonine सब जानती होगी, क्या करता ह एलर्जी पार्ट को remove करता है, ठीक है, एल इंफ्लामेंटरी रियक्शन, इसनोफाल, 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 जिसमें acid present होता है, तो यह क्या करता है, जित्ता भी parasitic है, उस और इसनोफाल करने के लिए, बहुत बड़ा helper है, अब चलते है, लिंफोसाइट, लि अब इसको formation क्या है, यह bone marrow है, तो अब यह bone marrow में, कैसे होता है, यह यहाँ बीच में, बी लिंफोसाइट होता है, क्योंकि यह bone है, लेकिन जो T होता है, जो T lymphocyte हो कहा होता है, यह thaymas gland रहता है, ठीक है, थाइमस gland में present होता है, जिसमें यह होता है, ठीक है, आज हम बस लिफोसाइट इतना ही पढ़ेंगे, हम लोग बाद में पढ़ेंगे, किसमें, human health and disease में, अब चलते हैं, प्लेटलेट्स में, प्लेटलेट्स क्या होता है, प्लेटलेट्स को थ्रंभोसाइट भी बोला जाता है, और यह एक cell नहीं है, यह बहुत ज्यादा छोट साइस होता है, यह इसको आप बोल सकते हैं, तुकड़ा बोल सकते हैं, बहुत छोटा रहते हैं, बहुत ज्यादा छोटा तो इसको सेल फ्रेग्मेंट बोला जाता है, बट इसका फंक्शन तो बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, कैसे हैं, क्योंकि अगर देखों, यह तो ने रहेगा तो यह क्या होते हैं डिसौटा होता है इसको बहुत है हीमोफिलिया क्या होता है अकर छोटा से भी कट लग जाए तो बहुत ज्यादा ब्लड लॉस हो जाता है उससे परसंड डाइब हो जाते हैं मर जाते इसलिए वह जोटा तो है तो इसका जो काउंट सेना वह इस शजय प्रेज़न को सबसे ज्याद कर सकते हो याद कर सकते हो यह यह मेरा तरीका है अब चलते हैं हम लोग blood group सब जानते हो यह 4 टैप से होते हैं A, B, AB और O अब इसके antigen. कोई भी RBC में अगर antigen present है तो जैसे कि कि सीका blood group A है किसी का B होता है किसी का O होता है किसी का B होता है तो जैसे जैसे blood group रहता है वैसे यह आटेजिशन उनके RBC में present होते है A का है तो, A में B को है, To B में A B है लेकि O में कोई बी Antigents present नहीं होता वैसी ही Antibodies भी present planning प्रेज़ा रहते हैं जिसे एइ Antigennes है, तो उसमें क्या होता है ?Anti-B होता है B में Anti-A होता हैs, Ab में Nihil पुछ भी Antigences explosives present नहीं होता है वहीं O में Anti-A और Anti-BC होता है और आप जिसे की AB में निल क्यों है क्यों कि यह सारे प्रकार के जितने भी ब्लड से यह इसको ले सकता है कुछ भी डोनेट कर सकते तो क्या होता है यह कोई भी ब्लड तो एकसेप्ट कर सकता है तो इनको कोई भी एंटिबॉडिस प्रोड्यूस करने की जरुबत नहीं बढ़ और भी है तो वहीं है तो अब तो डह सकते हैं अब क्या है इस अब कई बोल गया है कि अगर विडोनर है तो कियर फुली ही देना चाहिए भी प्लड को बीफॉर बिना चेक के नहीं दे सकते, क्या होता है, जिसे कि A है, एक परसन A है, सपूर उनको ब्लट का जरूबत पढ़ गया, तो उसको हम A दे सकते हैं या O दे सकते, सपूर्स उस ब्लट ग्रूप में हम B डाल दी, तो क्या होता है, वो चिपकने लग जाते हैं, जो RBC है, clotting factor बन जाते है clot नहीं लग जाते है blood में वो accept नहीं करता हूँ वो और लड़ा reaction कर देता है ठीक है guys I hope समझ में आगे होगा अब हम चलते है RH grouping में अब इस RH grouping क्या होता है RH भी two types की वोते हैं ठीक है RH two types की वोते हैं ठीक है यह RH positive भी होता है RH negative भी होता है तो क्या होता है RH positive है तो RH negative से भी ले सकता है RH positive भी ले सकता है लेकि negative होते हैं गलती से भी RH positive नहीं लेना चाहिए ऐसा क्यों हो अगर गलती से भी RH positive ले लेते हैं एक बार में कुछ भी होता तो second time अगर वही RH positive दो तो mismatch होने की कारण में मैं आप लोगों बताएं कि clot factor start हो जाता है और person die भी हो जाता है तो उसी में एक example दिया गया है इसमें और आप लोगों बता देते हूं यह rhesius क्या है rhesius monkey है सबसे पहले blood group monkey में देखा गया है तो इसका एक example है जिसे कि rh positive human individual is absent in rh negative तो इसको मैं आप लोगों की example बता आ रहे हूं जैसे कि बेबी ठीक है बेबी rh positive है और mother rh negative है तो इसमें तो first delivery में कोई problem नहीं होता ठीक है लेकिन क्यों अगर जैसे मैं आप लोगों को call रड़ी बता चुक हूं रह नीगेट्व रह पोजिटिव को नहीं ले सकता लेकिन first जो first होता है delivery time जब placenta को काटते हैं तब जो आरच positive बेबी है वो उसका जो blood है वो mother के में जाता है तो mother first time antibodies create करने start कर देती है first time ना तो first time तो कोई problem नहीं होता लेकिन second time जब होता है तब problem severe case आजाते है जिससे baby die भी हो जाता है death हो जाता है बेबी का और वहीं हाँ अगर same condition बेबी के में हो गया तो अगर जो भी positive है वो बेबी के में चले गया निगेटिव आरच अगर बेबी के में चले गया तो उनको अनिम्या हो जाता है और जो एंडियस कभी हो जाते है एक जाम इसको एंटियाटी से देखते हैं ठीक है देखो such individuals are called RH positive and those in whom antigen is absent in RH negative and RH person if exposed RH positive will be specific antibodies against RH antigens असमें बता है अगर first time RH negative को RH positive देदो तो वो antibodies बनाना create करना शुरू कर देता है लेकिन therefore RH group also matched before transfusion पहले तो check करना जरूरी होता है और special care of RH incompatibility mismatching वही एक उल्क्रेशन होता है clumping of blood होता है और एक और चाहिज बताना बुल गए इसमें IgM यह antibodies create करते हैं सबसे बड़ा है तो इसमें IgD होता है EMAG होता है सबसे बड़ा होता है आपको याद करने करका है दिमांग ठीक है ऐसे भी आप याद कर सकते हो तो देखो कहां परते हैं और यह प्रेजन से में सब कुछ प्राब्लम ज्यादा नहीं होता है क्योंकि जो अभी blood है वो मदर के अपने वैजल में चलता है और जो बेबी है उनके वैजल में लेकिन जब प्लेजन टकरने के टाइम से प्रेट करते हैं उस तेम प्रॉब्लम क्रियेट होता है हावे दिवरिंग फर्स दियर फिस प्रॉसिबिलिटी एक्स्पोजर अप में चले जाता है यह सच केस मदर स्टार्ट प्रेपेरिंग एंटिबॉडी अगेंस्ट आरेज एंटिजन इन हर ब्लॉड क्या होता है फर्स टैम जो भी एंटिबॉडी जैम वो क्रियेट करना स्टार्ट करते ही फर्स टैम तो तो इन केस हर सब्सक्रेंट प्रेंगेंसी तो आरेज एंटिबॉडी स्टार्ट कर देता है इसके कारण क्या होता है सेवर अनिम्या स्टार्ट होने नग जाते हैं उनकी बॉडी में और क्या होने स्टार्ट हो जाता है ज्यांडी और इस कंडिशन को बुलते हैं अर्थ्रोब्लास्ट इस वाड़ेट एड्मेटरी एंटी इन्टू मादर इमेडियेटल आफ्ट रिवे फस्ट चाल्ट अब इसके बाद ये फस्ट चाल्ट तो नॉर्मल होते हैं लेकिन सेकंड चाल्ट का नॉर्मल होना बहुत ज्यादा प्रॉब्लम ग्रेट हो जाता है ओके गाइस आप लोग आरेज ग्रूपीं समय में आगे होगा और साथ साथ आप लोग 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 लास्ट यह को क्वेशन भ कर सकते हूं आज बस इतना ही थांक्स वर वाच आप